नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में हम जानेंगे कैसे आपको H D F C mobile banking app में payee ऐड करना है। तो सबसे पहले आपको लॉगिन कर लेना है H D F C mobile banking app में। कुछ ऐसा इंटरफेस आपको दिखने वाला है। उसके बाद नीचे आपको ऑप्शंस दिखेंगे यहाँ पे बिल पेमेंट, मोबाइल ट्रांसफ़र और add payee. Add payee में आपको क्लिक कर लेना है। उसके बाद आपको यहाँ पे उनका बैंक अकाउंट यहाँ पे दिख रहा है, इस वाले ऑप्शन में क्लिक करना है। उसके बाद सेलेक्ट अकाउंट कैटेगरी, यहाँ पे आपको अकाउंट की कैटेगरी सेलेक्ट करनी है। उनका account H D F C bank में है या नॉन H D F C किसी और बैंक में है, तो जिस भी बैंक में है, अगर एच डी एफ सी में है तो आपको H D F C select करना है, अगर किसी और बैंक में है तो आपको यहाँ पे कुछ और सेलेक्ट करना है। जैसे हमारा उनका बैंक अकाउंट एस बी आई में है तो हमने यहाँ पे non H D F C bank account select कर दिया है। नेम एंड अकाउंट, यहाँ पे अकाउंट होल्डर का नेम आपको डालना है जो भी है, और नीचे आपको यहाँ पे अकाउंट नंबर डालना है, फिर यहाँ पे दोबारा से अकाउंट नंबर डालना है और यहाँ पे अकाउंट टाइप सेलेक्ट कर लेना है। उनका उनका अकाउंट का टाइप कैसा है वो आपको सेलेक्ट कर लेना है। जैसे करंट है, सेविंग है, overdraft, cash credit, loan account है या फिर एन आर ई अकाउंट है। जो भी अकाउंट है उसको यहाँ पे आपको सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद आपको यहाँ पे ब्रांच की I F S C search कर लेनी है। पे सर्च बार में आपको क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे अगर आपको I F S C नहीं पता है तो आप यहाँ पे बैंक का नेम और ब्रांच नेम डाल सकते हैं। I F S C ये कुछ खुद फाइंड करेगा। अगर आपको I F S C code पता है तो आप यहाँ पे I F S C code डालें। जैसे आप देख रहे हैं हमने यहाँ पे I F S C डाला तो खुद ही यहाँ पे ब्रांच का नेम और बैंक का नेम हमको दिख रहा है। यहाँ पे आप देख रहे हैं State Bank of India Aksaura branch, तो हम यहाँ पे सेलेक्ट कर लेते हैं इसको। उसके बाद एक बार फिर से आप यहाँ पे डिटेल चेक करें, non H D F C account name, account number, renter account number और अकाउंट टाइप क्या है और ब्रांच क्या है। उसके बाद आपको यहाँ पे कंटिन्यू में क्लिक कर लेना है। कंटिन्यू करने के बाद दोबारा आपको यहाँ पे कंफर्म करना है। अकाउंट की सारी डिटेल्स यहाँ पे दिख रही होंगी आपको, कंफर्म में क्लिक कर लेना है और दोबारा कंटिन्यू में क्लिक करना है। आपके रजिस्टर मोबाइल नंबर पे एक ओ टी पी आएगी, वो ओ टी पी आपको यहाँ पे फिल करनी है। उसके बाद कंटिन्यू में क्लिक कर लेना है। उसके बाद आपको यहाँ पे डन में क्लिक कर लेना है। सारी डिटेल्स फिर से दिख रही हैं, you add successfully, you have successfully added a payee.
अगर वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो हमारी वीडियो को लाइक ज़रूर करें और ऐसी ही इन्फॉर्मेटिव वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को SUBSCRIBE ज़रूर करें। मिलते हैं अगली ऐसी ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ। धन्यवाद।